आप सभी को मेरा अभिवादन। आज हम हाई स्कूल में कक्षा दस के हिंदी विषय में अनिवार्य संस्कृत से पहला पाठ वाराणसी, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आइए पहले देखते हैं वाराणसी में क्या क्या लिखा है, उसका हम हिंदी अनुवाद करते हैं। प्रथमः पाठ, पहला पाठ वाराणसी, जिसको आज हम बनारस के रूप में कहते हैं, प्राचीन नाम इसका काशी भी है। ये सारी बातें अभी हम इसमें पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। वाराणसी सुविख्याता नगरी, वाराणसी एक सुविख्यात नगरी है। इयं विमल सलिल तरंगाया गंगाया कूले स्थिता, यह पवित्र और उज्जवल गंगा के तरंगों के किनारे स्थित है। या इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि यह नगरी विमल और उज्जवल तरंगों वाली गंगा के किनारे स्थित है। अस्या घट्टानां वलयाकृति पक्ति धौलानां चंद्रिकाया बहुराजते, इसके घाटों की जो वलय आकृति है, जो सीढ़ीदार घाट घाट हैं, तो वो वलय आकृति जो पंक्तिबद्ध, जब चांदनी रात होती है तो उस चांदनी रात में बहुत सुंदर लगते हैं। अगणिता पर्यटका सुदूरेभ्यः देशेभ्यः नित्यम अत्र आयान्ति। अनेकों अगणित पर्यटक लोग दूर दूर के देशों से रोज यहाँ आते हैं। अस्या घट्टानां च शोभा विलोक्य बहु प्रशंसति, इसके घाटों की शोभा को देख करके बहुत इसकी प्रशंसा करते हैं। वाराणस्या वाराणस्या प्राचीन काले गेहे गेहे विद्या दिव्यम ज्योति ज्योते। वाराणसी बहुत प्राचीन समय से ही घर घर में विद्या की ज्योति प्रकाशित है या ज्योति जली हुई है। अधुना अत्र संस्कृत वाग्धारा सततम प्रवहत, आज भी यहाँ पर संस्कृत की वाणी की धारा बहती है। जनानाम ज्ञानम च वर्धयति, जो लोगों के ज्ञान को बढ़ाती है। अत्र अनेके आचार्य मूर्धन्या विद्वांस वैदिक वाङ्मयस्य अध्ययने अध्यापने च इदानीं निरता।
आज भी अनेक लोग, अनेक आचार्य, मूर्धन्य विद्वान, वैदिक के जान, वैद, वेद वेदांगों के जानकार और उसके अध्ययन के लिए तथा अध्यापन के लिए यहाँ निरता मतलब लगे हुए हैं। न केवल भारतीय अपितु विदेश का गीर्वांगाण्या अध्ययनाय अत्र आगच्छन्ति। यहाँ पर न केवल भारतीय बल्कि विदेशी भी यहाँ की संस्कृत को जो गीरवा यहाँ की वाणी है, संस्कृत वाणी है, उसके अध्ययन के लिए आते हैं। निःशुल्क च विद्यां गृह्णन्ति और निःशुल्क यहाँ विद्या का ग्रहण करते हैं। अत्र हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विद्यालय, काशी विद्यापीठम इत्यये त्रय विश्वविद्यालय सन्ति। यहाँ हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठ, इन तीन प्रकार के यहाँ पे विश्वविद्यालय, तीन नामों के विश्वविद्यालय हैं। येषु नवीनानां प्राचीनानां च ज्ञान विज्ञान विषयाणां अध्ययन प्रचलत्। जिनमें नए नए प्रकार के और प्राचीन, नए और प्राचीन दोनों के ज्ञान और विज्ञान के विषयों की, दोनों के ज्ञान और विज्ञान के विषयों का अध्ययन प्रचलित है। ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषा केंद्रम केंद्रस्थलम अस्ति। यह नगरी भारतीय संस्कृति और भारतीय भाषाओं की केंद्र स्थल है। इत एव संस्कृत वाङ्मयस्य संस्कृतेश्च आलोक सर्वथा प्रसृता। यहीं से ही संस्कृत की वाणी और संस्कृत के प्रकाश सारे तरफ फैले। मुगल युवराज दारा शिकोह अत्रागत्य भारतीय दर्शन शास्त्राणाम अध्ययन अकरोत्। मुगल युवराज दारा शिकोह यहाँ आकर के भारतीय दर्शन और शास्त्रों का अध्ययन किया था। स तेषां ज्ञानेन तथा प्रभावित अभवत्। वह यहाँ के इसके इसके ज्ञान से प्रभावित हुआ। यत्तेन उपनिषद अनुवादं परिभाषा पारसी भाषायां कारित। इन उपनिषदों का उसने फारसी भाषा में अनुवाद किया। इयं नगरी विविध धर्माणां संगम स्थली। यह नगरी विभिन्न धर्म की संगम स्थली है। महात्मा बुद्ध, तीर्थंकर, पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास, अन्य च बहवः महात्मा अत्रागत्य स्वीयां विचारान् प्रसारयन्।
यह नगरी विविध धर्मों की संगम स्थली है। महात्मा बुद्ध, तीर्थंकर, पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास और भी बहुत से महात्मा यहाँ पर आकर के अपने विचारों का प्रसार किए, फैलाए। न केवल दर्शने साहित्य धर्मे अपितु कलाक्षेत्रे अपि इयं नगरी विविधानां कलानां शिल्पानां च कृते लोके वृष्टा। न केवल दर्शन के लिए ही बल्कि साहित्य में, धर्म में, बल्कि और कला के क्षेत्र में भी यह नगरी विभिन्न प्रकार की कलाओं और शिल्पों का के लिए विश्रुत अर्थात प्रसिद्ध है। अत्रया कौशे शाटिकाः देशे देशे सर्वत्र स्पृहन्ते। यहीं की बनी हुई रेशम की साड़ियाँ विभिन्न देशों में या पूरे देश में सभी लोग पहनते हैं। त्रागत्या प्रस्तरमूर्त्या प्रथिता। यहाँ की पत्थर की मूर्तियाँ प्रसिद्ध हैं। अयं निजाम प्राचीन परंपरा इदानीं परिपालयति तथैव गीयते कविभिः। यह इस समय भी अपनी प्राचीन परंपरा का पालन करती है। कवियों ने इसको अपने कविताओं में वर्णन कैसे किया है कि मंगलम मरणम यत्र आविभूतिर्यत्र भूषणम कौपीनम यत्र कोशम काशी केनोपमायते। जहाँ इस श्लोक का अर्थ है कि जहाँ मरना भी कल्याणकारी है, जहाँ भस्म भी आभूषण है, जहाँ कौपीन भी रेशमी होती है, उस काशी को किससे मापा जा सकता है? अर्थात इस काशी की तुलना किसी से नहीं की जा सकती है। इस प्रकार यह पाठ अब समाप्त होता है। अगली वीडियो में हम आपसे फिर अन्य पाठ के साथ, किसी एक नए पाठ के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। खुदा हाफिज़।